आपका नाम क्या है भाई से मेरा नाम अमीत महुर्या है यह जो कागा से अपना उठा के दिखाओ इन लोगों को इसमें क्या लिखका है अच्छी तरह पढ़ो इसको इसमें क्या लिखका है आपने बताओ बताओ OBC SC सिछकों को न्यूकती दो सर हम दो साल से इको गार्डन में लगातार नहीं तुम दो साल से चक्कर काट रहे हो ठीक है खड़े हो कड़े हो मौरिया जी यह आपने पोस्टर पकड़ रखा है यह कागस की कोई जरूरत नहीं इसको अठाओ यह आपने कोई जरूरत नहीं इसकी देखिए यह आपने पकड़ा हुआ है इस पर यह शब्द OBC और SC लिखा है इसका क्या मतलब है OBC शब्द का मतलब बताओ मुझे जो पिछड़े वर्ग से आते हैं उनिक OBC कहते हैं हम लोग OBC SC जो है पिछड़े समाज से हैं हम लोग का सबसे पहले भाई माइक स्थेवाल करना सीखो इसको यहां पकड़ो फिर बोलो थोड़ा गवराना नहीं है तुझे तुब बबर शेर है गवराना नहीं है अब मुझे बताओ OBC क्या है आपको नहीं गवराना ओबी सिख्या है मुझे बताओ बोलो बोलो ओबी सिख्या मुझे बताओ रिलाक्स करो शांत हो जाओ ओपी सिख्या बताओ अधर बैकवर्ड कास्ट भाई OBC अबादी हिंदुस्तान में कितनी है यह बताओ सबको मिलाके इसकी अबादी इस बबर शेर की अबादी 50% है बात समझाई इसकी अबादी 50% है यह कागत पिर से दिखाओ मुझे नहीं दूसरा वाला नीला वाला यह पकड़ो इस पे दूसरा शब्द क्या लिखा है यह क्या लिखा है स्थी जोर से स्थी सेड्यूल कास्ट शेड्यूल कास्ट के अबादी कितनी वह भी 15% पंद्रा परसेंट पचास और पंद्रा कितना आठ परसेंट आदिवासियों की है पैसट और आठ कितना हुआ तो यह सुनो सुनो इसकी अबादी 73% है यह पोस्टर लिए घूम रहा है और यह रो रहा है यह क्यों रो रहा है यह क्यों रो रहा है यह इसलिए रो रहा है क्योंकि यह पिछडी चात का है यह इसलिए रो रहा है क्योंकि इस देश में इसके लिए कोई भविश्य नहीं है सही बात बोली मैंने इसका कोई भविष्य नहीं है और हमारा काम 73% का काम इसके लिए भविष्य बनाने का है इस देश में दलित, पिच्डे, आदिवासी 24 घंटा दमाई जाते है उन पे थूका जाता है उनको धमकाए जाता है उनके रास्ते बंद किये जाते है ये सच्चा ही ये देश की मैं आपसे बुछता हूँ 200 सबसे बढ़ी कमपनिया हैं इंदुस्तान में अदानी वाली, अंबानी वाली, टाटा वाली, बिरला वाली सुने होंगे नाम आपने आगे पीछे देखो, नाम दिख जाएंगे मुझे बताओ, मौरिया जी इन 200 कमपनियों के मालिकों की लिस्ट में मौरिया जात के कितने लोग हैं बताओ कोई नहीं है सर, भाई और बहनों, मौरिया जात का कोई नहीं है, चलो बताओ भाईया, यादव कितने कोई नहीं है बताओ पासी कितने कोई नहीं है सर जाटफ कितने कोई नहीं है आदिवासी कितने कोई नहीं है सर कुर्मी कितने कोई नहीं है सर लोधी कितने कोई नहीं है भाईयों और बेहनों 50% आपकी अबादी है 200 सबसे बड़ी कंपनियों के मालिक में ना एक OBC ना दलित ना एक आधिवासी अब मौरिया जी मुझे कहेंगे देखो वहिया मैं मालिक नहीं बनना चाहता मैं तो मैनेजमेंट में जाना चाहता हूं तो बताओ मौरिया जी 200 सबसे बड़ी कंपनियों के सीनियर मैनेजमेंट म आपके कितने लोग कोई नहीं है कोई नहीं है तो management में कोई नहीं मालिकों में कोई कोई नहीं 73 परसेंट अबादी का हिंदुस्तान के सबसे बड़ी 200 company में कोई नहीं अब भाई या मौरिया जी बताओ, प्राइवेट हस्पतालों के मालिकों में से, मौरिया कितने, मुझे किसी का पता नहीं है, कोई नहीं, मैंने लिस्ट निका लिए, कोई नहीं, अब बताओ, प्राइवेट युनिवर्सिटी कॉलिजिस के मालिक में, 70% के कितने, कोई भी नहीं, अच्छा बताओ, सुपहाई कॉर्ट में 650 हाई कॉर्ट जाज है उन में से बता दो मौरिया कितने एक भी नहीं है मुझे बताओ मौरिया जी ये मीडिया वाले चक्कर काट रहे इनके मालिकों में से मौरिया कितने कोई भी नहीं है OBC कितने कोई भी नहीं है कोट्स में कोई नहीं तो मौरिया जी तेरे आदमी है कहां कहीं नहीं है सर तेरे आदमी मजदूरी करने देश में मन रेगा की लिस्ट निकालो OBC दिखेंगे दलित दिखेंगे आदिवासी दिखेंगे contract labor के list निकालो OBC दिखेंगे, आदिवासी दिखेंगे धलित निकलेंगे अब सुनो अब मैं आपको मताता हूं तुम लोग तुम लोग ये कागज लिए बैठे हो ना paper leak वाले भेलो तरह आने लो मौरिया मौरिया जी बैठे रहो मौरिया नीचे नहीं बैठना उपर बैठना है अब मौरिया जी अब मैं आपको बताता हूं ये paper leak में क्या हो रहा है बात समझ नहीं है आप लोगों को समझ नहीं है अब 73% ने 73% कौन है दले तादिवाजी पिछड़े उसमें 15% आप माइनॉरिटी जोड़ दो ठीक है सिख, मुस्लिम, इसाई ये सब जोड़ दो और 4-5% गरीब जनरल कास के जोड़ दो ठीक है तक्रीबन हिंदुस्तान की 90% अबादी अब ये क्या करते हैं इनको सबसे पहले एक जूट बता जाता है चोटे-चोटे बच्चे पैदा होते हैं इतने बड़े उनको कहा जाता है बेटा तू अगर पढ़ाई करेगा आजा बेटा तू अगर पढ़ाई करेगा आईएस में आईपीएस में रेल्वेय में इधर उधर नौकरी मिलेगी ठेर जाओ, ठेर जाओ, ठेर जाओ ठेर जाओ, सुनो उसको कहा जाता है इतने बड़े बच्चे को कहा जाता है बेटा तू पढ़ ले तेरे बाप के जेब में से 5-6 लाग रुपए निकाल कर प्राइवेट कॉलेज में डाल दे प्राइवेट उनिवर्सिटी में डाल दे कोचिंग सेंटर में डाल दे और फिर तुझे IAS IPS वो देखो BJP वाले जंडा उठाएं हलो हलो पाँच लोग कड़े हुआ यहाँ पे जंडा लिए वो देखो जंडा भी डाउन कर दिया तो तो उनको कहा जाता है बेटा बड़े होके IAS में जाओगे अब पुलीस में जाओगे इधर उदर जाओगे आप पांच लाग दस लाग रुपए डालते हो और पिर क्या होता है आपका पेपर लीक हो जाता है और वो ही दो तीन पांच परसेंट लोगों को सेंट परसेंट मार्च मिल जाते बिना कोई काम किये आप देखते रह जाते हो बाई और बैनो आप पिछड़े हो आप दलेत हो आदिवासी हो आपका काम सडकों पे लिए ऐसे पोस्टर लिए घुमने का है ये आपका काम है आपका इस देश में और कोई काम नहीं बचा ये आपका भविष्य मैं वारणसी गया वारणसी में देखा मैंने रात को बाजा बजरा है भर भर बाजा बजरा है वहाँ पे श्राब पिए श्राद पिए सडक पे लेखते हुए बाज़ बज रहा है यूपी का भविश्य रात को शराब पिये नाच रहा है डांस कर रहा है नशे में दूसरी तरफ राम मंदिर खुलता है राम मंदिर में आपको नरेंद्र मोधी देखेगा आपको अंबानी देखेगा आपको अदानी देखेगा आपको हिंदुस्तान के सबचे अडपती देखेंगे आपको एक पिछड़ा नहीं देखेगा आपको एक दलित नहीं देखेगा आपको एक आदिवासी नहीं देखेगा क्यों नहीं ये वो आपकी जगे नहीं भाई और बेनों आपकी जगे सड़कों पे भीक मागने की है आपका काम हिंदुस्तान में सड़क पे जाकर ऐसे पोस्टर दिखाने का है और उनका काम उनका कुछ नहीं होगा भाईया उनका काम पैसा गिनने का है आपके बच्चे जी एस्टी देते हैं आप जी एस्टी देते हो मीडिया के आप नाम क्या आपका हाँ आप शिप्रशाजी है आपके मालिक का क्या नाम है आपके मालिक का क्या नाम है क्या नाम है नाम बताओ नाम बताओ ओई मारो मत यार मारो मत उसको, मारना नहीं है, मारना नहीं है, नाम बताओ उसका, वो OBC है, नहीं, वो दलित है, नहीं, वो आदिवासी है, नहीं, अरब पती है वो, आपने कभी मीट, भैया उसको मारो मत पिचारेगो, भैया आप आजाओ यहां, आजाओ, आजाओ, दरना नहीं है, इसको ब आओ इदर, इदर आओ भाई, इदर लाओ इसको, आजाओ, आप रिलाक्स करो, रिलाक्स करो, यहाँ आजाओ बस शांती से, भाईया, शांती से यहाँ आजाओ, बस बैठ जाओ, कोई प्रोब्लम नहीं है, इनके जो मालिक है, अरब पती है, यह किसानों की कभी बात, बैटो बैटो, ये किसानों की कभी बात नहीं करेंगे, ये दलितों की पिछडों की कभी बात नहीं करेंगे, ये अपने अकबार में ऐसा कभी नहीं दिखाएंगे, ये हिंदुस्तान का भविष्य है, ये हैं, इसको देखो अची तरे, पेपर लीग, बेरोजगारी, महिंगाई, य और दूसरी तरफ चोपिस घंटा आपका ध्यान इदूर अधर करते रहते हैं इदर देखो उदर देखो बाई और बेनो आपकी 73% अबादी है करांती कारी कदम लेना है आपको मैं बता देता हूँ क्या है जाती जन्गरना सबसे पहले आपको पता लगाना है आपकी अबादी कितनी उसके बाद इस देश का जो धन है किसके हाथों में वो आपको पता लगाना है आपको सुबह उठना है कहना है भारत माता का कितना धन मेरे जेब में आया अदानी उठता है सुबह और कहता है आज मैंने सोचना है मैंने देखना है सोनी किचिडिया का कितना पैसा मेरे जेब में आया यही सवाल आप सबको अपने आप से हर रोज पूछना पड़ेगा जब तक आप यह सवाल नहीं पूछोगे तब तक आप लोग प्रगती नहीं कर सकते हो आपका 24 गंटा बेफ़कूप बनाये जाता है 24 गंटा यह मौरिया जी खड़े हैं मौरिया जी आपको डरना नहीं है आपको जाती जंगरना के लिए लड़ना है जाती जंगरना से आपके अबादी के बारे में पता लगेगा जाती जंगरना से आपको पता लगेगा कि देश के बड़ी कंपनियों में आपके लोग कितने हैं मीडिया में कितने लोग हैं यह सब पता लगेगा उसके बाद करांतिकारी काम शुरू होगा फिर इस पोस्टर के जरुरत नहीं होगी समझे बात घवरा गए तो ये मैं आपको मेसेज देना चाहता था आप राम मंदर की बात होती है चौपिस गंटा राम मंदर की बात होती है वहाँ पे आपने किसान को देखा आदिवासी राश्टरपती को देखा दलित को देखा अंबानी को देखा अदानी को देखा अमिताबच्चन को देखा शारुक खान को देखा यह हैं दो तीन परसेंट जो देश को चलाते हैं आप लोगों को आप लोगों को जो आपका हक है वो लेना है 73 परसेंट को खड़े होके अपना हक लेना है और हक लेने का पहला कदम जाती जन करना है भूलो मत आप सब का दिल से धन्यवाद नयाय यात्रा में हमने शब नयाय इसले चोड़ा है आपके खिलाफ अन्याय नहीं जाना कहीं आपके खिलाफ अन्याय हो रहा है आपको हर रोज रोज आपकी बेस्ति की जा रही है यह आपके बच्चों का भविश्य नहीं हो सकता ये मैं मानने को त्यार नहीं हूँ दन्यवाज जैन